हेलो स्टूडेंट, आज हम ईवीएस का चैप्टर टू पढ़ेंगे, जिसका नाम है Ear to Ear. आप सभी जानते हैं कि हमारे पास फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं, eyes, nose, tongue, skin and ear. Ear five sense organs में से एक महत्वपूर्ण सेंस ऑर्गन होता है। इसका काम सुनना होता है। आप सभी ने देखा होगा कि हम सभी ह्यूमन बीइंग के कान एक जैसे होते हैं, परंतु जो एनिमल्स होते हैं उनके कान अब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। Different animal have different kinds of ears. किसी के छोटे होते हैं, किसी के बड़े होते हैं, किसी के लंबे होते हैं, किसी के चौड़े होते हैं। आप अपने टेक्स्ट बुक के 11 नंबर पेज पे देखिए, उस पर कुछ एनिमल्स बने हुए हैं। उनके अपने कान की जगह दूसरे एनिमल्स के कान लगा दिए गए हैं और उसमें क्वेश्चन पूछा है कि कौन से एनिमल के कान कौन से एनिमल दूसरे एनिमल्स के कान से बदले गए हैं। तो ये जानने के लिए पहले हमें ये जानना होगा कि उनके असली कान किस तरह होते हैं। Let's see their real ears. Elephant has big ears like fan. Elephant के कान बड़े-बड़े होते हैं, बिल्कुल फ़ैन की तरह से। वो उसको एज अ फ़ैन भी यूज करता है। दूसरा एनिमल है giraffe. Giraffe has ears like leaves. Giraffe के कान पत्तियों के आकार के होते हैं। अगला एनिमल है deer. Deer has ears on the top of its head. Buffalo has ears on both side of its head. Mouse has tiny ears. Mouse के कान बहुत छोटे-छोटे होते हैं। अब है डॉग। डॉग, कुछ डॉग्स के कान जो होते हैं वो स्ट्रेट होते हैं और कुछ डॉग के कान ड्रूपी होते हैं। ड्रूपी का मतलब उनके साइड साइड में ऐसे गिरे हुए, जैसे कि आप इस वाले फिगर में देख रहे हैं। अब कुछ ऐसे भी एनिमल्स होते हैं क्या जिनके कान दिखाई नहीं देते हमें? हाँ, कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जिनके कान हमें दिखाई नहीं देते, जैसे बर्ड्स, लिजर्ड, क्रोकोडाइल, फ्रॉग। इन सब के कान हमें, बाहरी कान हमें दिखाई नहीं देते हैं। अगर हमें उनके कान दिखाई नहीं देते तो वो सुनते कैसे हैं? उनके कान की जगह पर छोटे-छोटे टाइनी होल्स बने होते हैं जिसकी हेल्प से वो सुनते हैं। A bird has tiny holes on both sides of its head. Generally, the holes are covered with feathers. They help the bird to hear. If you look carefully, you will see tiny holes on the lizard's head. These are its ears.
चलिए अब हम देखते हैं कुछ जानवरों की स्किन और उन पर पाए जाने वाले बालों को। ये बाल कुछ पैटर्न बनाते हुए होते हैं। जैसे आप टाइगर के बालों को देखिए, उस पर कुछ डिज़ाइन सी बनी हुई है, ब्राउन हेयर, ब्लैक हेयर और वाइट हेयर से। इसी डिज़ाइन को पैटर्न कहते हैं। जेब्रा के ऊपर देखिए कितना खूबसूरत सा डिज़ाइन बना हुआ है, जिससे हम जेब्रा को आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये जो डिज़ाइन है ये उनके बालों के पैटर्न होते हैं। इसी तरह से हम स्क्वेरल को भी आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं और लेपर्ड को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसके ऊपर ब्लैक कलर के स्पॉट्स की डिज़ाइन में उसके बाल होते हैं। और डियर को भी इसी तरह हम इजीली उसके स्किन पैटर्न से पहचान सकते हैं। That's, that's all for today. It's time for homework. Page number 11, 12, 13 of textbook is your homework. You can solve these questions with the help of this video. बाकी का हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you. बनी हुई है ब्राउन हेयर, ब्लैक हेयर और वाइट हेयर से। इसी डिज़ाइन को पैटर्न कहते हैं। जेब्रा के ऊपर देखिए कितना खूबसूरत सा डिज़ाइन बना हुआ है, जिससे हम जेब्रा को आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ये जो डिज़ाइन है ये उनके बालों के पैटर्न होते हैं। इसी तरह से हम स्क्वेरल को भी आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं और लेपर्ड को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसके ऊपर ब्लैक कलर के स्पॉट्स की डिज़ाइन में उसके बाल होते हैं और डियर को भी इसी तरह हम इजीली उसके स्किन पैटर्न से पहचान सकते हैं। That's, that's all for today. It's time for homework. Page number 11, 12, 13 of textbook is your homework. You can solve these questions with the help of this video. बाकी का हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you.